बच्चों, आज हम लोग बात करते हैं convex lens और उसके इमेज फॉर्मेशन के बारे में। इमेज फॉर्मेशन के साथ साथ उसका कुछ हम लोगों के डेली लाइफ में यूज़ भी होता है, तो साथ में हम लोग उसको कोऑर्डिनेट करके लेकर चलेंगे कि इमेज फॉर्मेशन का यूजेस और साथ में उसको मिलाकर हम लोग पढ़ेंगे ताकि हम लोगों को अच्छे से समझ में आए और याद हो सके। देखिए, इमेज फॉर्मेशन के पहले इसके कुछ नियम्स होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं। क्या होते हैं? फर्स्ट देखिए, इमेज फॉर्मेशन के लिए फर्स्ट रूल ये बोलता है कोई रे अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन फोकस से होकर जाती है। सेकंड बोलता है कि कोई रे अगर ऑप्टिकल सेंटर पे फॉल करती है तो सीधे निकल जाती है, अनडेविएटेड, डेविएट नहीं होती है, इधर उधर नहीं होती है। थर्ड बोलता है कि कोई रे अगर फोकस से होके आती है, फोकस से होके हमारे लेंस पे गिरती है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन वो इस तरीके से जाती है कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती है। क्या था? पैरेलल आई तो फोकस से गई और फोकस से आई तो पैरेलल हो गई। और सेकेंड रूल बोला कि ऑप्टिकल सेंटर से आती है तो अनडेविएटेड होकर गुजर जाती है। इसके बाद हम लोग एक बात और में ध्यान रखेंगे कि हम लोगों को इमेज फॉर्मेशन के लिए कम से कम एटलीस्ट टू रिफ्लेक्टेड रेज को मिलाना होगा। अगर वो खुद मिलती हैं तो इमेज रियल बनेगा, और अगर हमारा कंट्रीब्यूशन होता है, मतलब कुछ ऐसा सिचुएशन होता है कि रिफ्लेक्टेड रेज मिल नहीं पाती हैं, जैसे डाइवर्जेंट के केस में होगा, तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, हेल्प करेंगे, उनको पीछे की ओर ट्रेस करेंगे, तब इमेज हमारा वर्चुअल बनता है, रियल नहीं बनता। चलिए बात करते हैं इमेज फॉर्मेशन के बारे में। फर्स्ट केस हमारा ये बोलता है कि हमारा ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है। अब अगर इमेज इनफाइनाइट पे रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रखा हुआ है, तो उसको फिगर में शो करना पॉसिबल नहीं है। तो देखिए इस वाले इमेज में हमारा ऑब्जेक्ट भी नहीं दिख रहा है, लेकिन एक चीज़ तो हमको पता है कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे रखा है तो इनफाइनाइट से पैरेलल रेज आती हैं। पैरेलल रेज आती हैं तो फर्स्ट, अ, रूल हमारा बोलता है कि पैरेलल आती हैं तो आफ्टर रिफ्रैक्शन फोकस से होके जाती है। यही चीज़ यहाँ पे भी हुआ, जितने भी पैरेलल रेज आई वो आफ्टर रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन लॉस को फॉलो करते हुए कहाँ पे मिली, फोकस पे। एफ टू को देख सकते हैं आप, एफ टू पे मिली। जब एफ टू पे मिलेंगी तो हमारा इमेज भी फॉर्मेशन कहाँ पे होगा, एफ टू पे होगा। इसका मतलब कोई ऑब्जेक्ट अगर बहुत दूर है, इनफाइनाइट पे है, तो हम उसका इमेज फॉर्मेशन हमारे convex lens पे कहाँ पे हो रहा है, एफ टू पे हो रहा है। देखिए इमेज के करेक्टरिस्टिक मैंने लिख दिया है यहाँ पे, कहाँ पे बना है, at the second principal focus, first principal focus, second principal focus. तो इमेज कहाँ बना, सेकेंड प्रिंसिपल फोकस। खुद ये मिली है, रियल में मिली है, तो इमेज भी बना रियल, और रियल के साथ बनता है इन्वर्टेड। पॉइंट साइज बनी है, साइज में हम लोग लिखेंगे पॉइंट साइज बनी है या हाईली डिमिनिश्ड बनी है, बहुत छोटा बना है, ठीक है। इसका देखिए हमारे डेली लाइफ में एक अच्छा यूज़ होता है, और वो यूज़ क्या होता है, इसको हम लोग यूज़ करते हैं टेलीस्कोप में। टेलीस्कोप में क्या करते हैं, टेलीस्कोप हम लोग यूज़ करते हैं दूर की चीज़ देखने के लिए। अब दूर की चीज़ अगर हम लोग देखेंगे तो दूर से लाइट कैसे आएगी, दूर से लाइट पैरेलल आती है, इनफाइनाइट से लाइट पैरेलल आती है। देखिए कॉन्सेप्ट मिल रहा है कि नहीं, लाइट पैरेलल आ रही है, इसीलिए इस लेंस का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं, टेलीस्कोप में, ताकि दूर की चीज़ हम लोग टेलीस्कोप में इस convex lens के जरिए छोटी सी देख सकें।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सेकंड केस बोलता है कि जब हमारा object beyond two F one है, देखिए F one two F one, कल आ, कल मैंने एक वीडियो डाला था इसका इंट्रोडक्शन ऑफ convex lens में, जिसमें मैंने सारी बातें एक्सप्लेन की थी। अगर आपको डाउट हो कि F one two F one दो दो फोकस क्या होते हैं, तो उस वीडियो को देख के इस पे आएंगे तो अंडरस्टैंडिंग आपकी बहुत अच्छी होगी। आइए देखिए, अब हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ वन के बियॉन्ड रखा है, बियॉन्ड मतलब इस पार रखा है। दो रेज निकालने होंगे कम से कम इमेज फॉर्मेशन के लिए, एक गई पैरेलल, तो पैरेलल वाली कहाँ से जाएगी, फोकस से जाएगी। एक गई ऑप्टिकल सेंटर से, तो वो सीधी निकल जाएगी, अनडेविएटेड। फर्स्ट और सेकेंड रूल दोनों का यहाँ पे यूज हुआ है। रिफ्रैक्टेड रेज जहाँ पे मिलती है इमेज का फॉर्मेशन होता है, तो रिफ्रैक्टेड रेज दोनों मिलती हैं एफ टू और टू एफ टू के बीच में। ये खुद ब खुद मिली हैं, रियल में मिली हैं, तो इमेज भी बना रियल, और रियल के साथ बनता है इन्वर्टेड। देख सकते हैं उल्टा इमेज बन रहा है, और ये भी देख लिया ऑब्जेक्ट से छोटा मिल रहा है। कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक बोलता है F two to F two के बीच में मिल रहा है, F two to F two के बीच में। रियल और इन्वर्टेड खुद मिली थी, रियल में बनी थी तो रियल इन्वर्टेड। और ऑब्जेक्ट इमेज का साइज ऑब्जेक्ट से छोटा है तो स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट। कम से कम ये चार बातें हम लोग अपने कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इमेज में कवर करेंगे। इसका यूज़ हम लोग आजकल के सिंपल कैमरा में या पहले भी सिंपल कैमरा वगैरह में किया करते थे, ठीक है। सिंपल कैमरा में देखिए आज की जनरेशन को तो नहीं पता होगा, लेकिन प्रीवियस जनरेशन जानते थे कि जब लोग फ़ोटो खींचते थे तो उसका निगेटिव निकलता था, निगेटिव को लोग जाते थे सुखाते थे निकाल, तो निगेटिव उसको इसीलिए बोला जाता था कि उसमें इमेज जो बनता था उल्टा बनता था। देख रहे हैं इसमें भी इमेज क्या बन रहा है, उल्टा बन रहा है। आगे बात बढ़ाते हैं, थर्ड पॉइंट को देखते हैं। जब हमारा ऑब्जेक्ट टू एफ वन पे, देखिए हमारा हमारा ऑब्जेक्ट पहले इनफाइनाइट पे था, फिर टू एफ वन के बियॉन्ड आया, अब टू एफ वन में। इसका मतलब हम अपने ऑब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, हम अपने ऑब्जेक्ट को लेंस के पास ला रहे हैं, ठीक है, हम अपने ऑब्जेक्ट को लेंस के पास ला रहे हैं। तो जब टू एफ वन पे रखे हैं तो कैसे बना, कम से कम दो रेस चाहिए, एक गई अब प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, पैरेलल रेस कहाँ से जा रही है, एफ टू से, एक गई ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए, वही पहला दूसरा केस हम लोग रूल्स को लेकर चल रहे हैं। और जब हम लोग टू एफ वन पे अपने ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो हमारा इमेज फॉर्मेशन भी कहाँ पे होता है, टू एफ वन पे ऑब्जेक्ट रखें तो इमेज फॉर्मेशन भी कहाँ हो गया, टू एफ टू पे हो गया। और इसकी खासियत क्या है, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होता है उतना ही बड़ा इमेज बनता है। आप लोग अगर हमारे प्रीवियस वीडियो देखे होंगे और कनकेव मिरर के इमेज फॉर्मेशन की देखे होंगे तो अब आप लोग एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि इसका इमेज फॉर्मेशन का जो पैटर्न है काफ़ी हद तक कनकेव मिरर का से मिलता जुलता है। मतलब convex lens और कनकेव मिरर के इमेज फॉर्मेशन का पैटर्न काफ़ी हद तक मिलता जुलता है। आप लोग देखकर और मिलाइएगा और मेरी बात पर गौर करिएगा, क्या सर सही बोल रहे थे। देखिए आगे एक बात बढ़ाते हैं कि अपने थर्ड केस में हम लोग आते हैं और थर्ड केस में जब इमेज यहाँ फॉर्मेशन किए उसके कैरेक्टरिस्टिक को यहाँ पे लिखे। कैरेक्टरिस्टिक क्या बोल रहा, image formation at two F two हो गया।
रियल एंड इन्वर्टेड खुद में खुद बना है और सेम साइज का बना है, ठीक है। इसका कोई खास यूज़ नहीं होता है, कोई खास यूज़ नहीं होता है, इसलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ पॉइंट बोलता है कि जब हमारा ऑब्जेक्ट एफ वन और टू एफ वन के बीच में, देखिए इनफाइनाइट पे था, फिर टू एफ वन के पहले था, फिर टू एफ वन पे आया, अब टू एफ वन और एफ वन के बीच में, देखिए यहाँ पे देखिए टू एफ वन और एफ वन के बीच में आया। फिर से दो रेस चाहिए, एक रेस पैरेलल गई, पैरेलल वाली इस तरीके से जाएगी कि सेकंड प्रिंसिपल फोकस से होके पास करेगी, दूसरी गई ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए ऑप्टिकल सेंटर, दोनों रिफ्रैक्टेड रेस जहाँ पे मिलेंगी वहीं पे इमेज का फॉर्मेशन होगा, दोनों जहाँ मिलेंगी वहीं पे इमेज का फॉर्मेशन होगा। तो इस यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं, अब जो हमारा इमेज बन रहा है वो ऑब्जेक्ट से बड़ा बन रहा है। ये रेस खुद कटी है, रियल में कटी है, तो इमेज भी हमारा रियल बना और रियल के साथ इन्वर्टेड बना है। कैरेक्टरिस्टिक मैंने यहाँ पे लिख दिया है, कहाँ बना है, बियॉन्ड टू एफ टू, देखिए टू एफ टू के पार, बियॉन्ड टू एफ टू, खुद कटी है तो रियल इन्वर्टेड और बड़ा बना है, ऑब्जेक्ट से बड़ा बना है। इमेज का कंपैरिजन हमेशा ऑब्जेक्ट के साइज से करते हैं तो इसको बोलेंगे मैग्नीफाइड। इसका भी कोई खास यूज़ नहीं है, इसलिए इसके यूज़ के बारे में चर्चा नहीं करेंगे। बात बढ़ाते हैं आगे और फिफ्थ वाले पे आते हैं। <clears throat> अब हमारा देखिए ऑब्जेक्ट रखा हुआ है एफ वन पे, देख लीजिए ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, एफ वन पे। एफ वन से फिर दो रेज निकली पैरेलल, एफ टू से गई और दूसरी गई ऑप्टिकल सेंटर से। आप देखेंगे कि 99% केस में हम लोग वन और टू यही दो रूल्स को लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो पहले इमेज फॉर्मेशन के दोनों रूल, तीनों रूल्स को आप लोग अपने दिमाग में रख लेंगे, फिर आगे बात बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ पे आ, जो प्रिंसिपल लेके पैरेलल गई थी वो गई फोकस से, और जो ऑप्टिकल सेंटर से गई वो गई अनडाइवर्टेड, एकदम सीधी निकल गई। और बाद में ये जो दोनों रिफ्रैक्टेड रे है वो इस तरीके से दिख रही हैं कि ये मिलते हुए नहीं दिख रही हैं, लेकिन ये पैरेलल रेज है और हम लोग को पता है पैरेलल रेज बहुत दूर जाके कहीं इनफाइनाइट पे जाके मिलती हैं, मतलब ये मिलेंगी इनफाइनाइट पे जाके मिलेंगी तो इनका इमेज फॉर्मेशन भी कहाँ पे होगा, इनफाइनाइट पे होगा। ये खुद मिलेंगी तो इमेज भी कैसा बनेगा, रियल बनेगा, और रियल के साथ इन्वर्टेड। कैरेक्टरिस्टिक मैंने यहाँ पे लिख दिया कि इमेज फॉर्मेशन एट इनफाइनाइट। हर इमेज फॉर्मेशन में फर्स्ट पॉइंट जो मेरा होता है उसके पोजीशन के बारे में होता है, आप लोग चेक कर लीजिएगा। इसमें भी लिखा है बियॉन्ड टू एफ टू, तो यहाँ पे क्या लिखा है, एट इनफाइनाइट। तो इमेज कहाँ बन रहा है, एट इनफाइनाइट बन रहा है। खुद बन रहा है तो रियल और इन्वर्टेड। ध्यान दीजिएगा, शॉर्टकट का यूज़ किया गया थोड़ा सा जगह बचाने के लिए, रियल और इन्वर्टेड। जितनी दूर इमेज बनेगा उतना ही बड़ा बनता जाता है। इनफाइनाइट पे बनना है तो हाईली इनलार्ज्ड, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, हाईली इनलार्ज्ड, ठीक है। बढ़ते हैं अपने लास्ट इमेज फॉर्मेशन की ओर, which is the sixth one, छठवां है। देखिए अब हमारा ऑब्जेक्ट आ गया ऑप्टिकल सेंटर और एफ वन के बीच में, ठीक है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हमारा ऑब्जेक्ट आ गया विच इज़ ए बी। आप देख पा रहे होंगे ये ए बी है, ठीक है। फिर वही कॉन्सेप्ट, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आया, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आया तो कहाँ से जाएगा, एफ टू से। दूसरी रह गई ऑप्टिकल सेंटर से सीधी निकल गई, लेकिन प्रीवियस केस में ये पैरेलल जा रही थी, इस केस में पैरेलल न जाके ये एक दूसरे से दूर जा रही हैं। इनको बोलते हैं डाइवर्जेंट रे। क्या बोलते हैं, divergent ray. And in physics और मैथमेटिक्स और any subject divergent rays never meet. ये कभी भी मिलते नहीं है, ये कभी मिलेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि ये दूर ऐसे सीधे नहीं जा रहे हैं, ये दूर ऐसे होते हुए जा रहे हैं, ठीक है। और इस कारण ये कभी नहीं मिलेंगे, कभी नहीं मिलेंगे तो इनका इमेज का भी फॉर्मेशन कभी नहीं होगा। तो अब बारी आती है हमारे कुछ कंट्रीब्यूशन को। तो इसको हम लोगों ने जब पीछे ट्रेस किया, देखिए ये फर्स्ट वाली ऑप्टिकल सेंटर वाले को यहाँ पे ट्रेस करके हमको लेके जा रहे हैं, ये देखिए इस वाले को, और ऊपर इसको, जब दोनों को ट्रेस किया तो ये आके कहीं यहाँ पे बने, मतलब ये कहाँ पे बनना है, बिहाइंड द ऑब्जेक्ट. ये देखिए ऑब्जेक्ट हमारा A B, behind the object A dash और बी डैश, इसमें हमारा कंट्रीब्यूशन है, इमेज खुद ब खुद नहीं कटी है, रियल में नहीं कटी है, हमने किया तो इमेज रियल न बन के क्या बनी, वर्चुअल, और वर्चुअल के साथ हमेशा अपराइट या इरेक्ट बनता है। शुरू से हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, मिरर के टाइप का ही इमेज फॉर्मेशन के सारे रूल्स हैं। और convex lens के इमेज फॉर्मेशन का पैटर्न मैक्सिमम किसके साथ मिलता है, कनकेव मिरर के साथ मिलता है। आप लोग एक बार इस बात को जरूर चेक करिएगा, ठीक है। देखिए कैरेक्टरिस्टिक के बारे में लिख दिया हम लोगों ने, बिहाइंड द ऑब्जेक्ट बना, वर्चुअल और इरेक्ट बना, क्यों? क्योंकि ये खुद नहीं कटी थी, इसमें कंट्रीब्यूशन हमारा था। और लास्ट पॉइंट क्या है, ये बड़ा बनता है, इनलार्ज बनता है। इस कॉन्सेप्ट का यूज़ ज़्यादातर हम लोग डेली लाइफ में अपने मैग्नीफाइंग ग्लास या सिंपल माइक्रोस्कोप में करते हैं, जब हम लोग को ज़रूरत पड़ती है छोटी चीज़ों को बड़ी करके देखने के लिए। इसको हम लोग छोटे से प्रैक्टिकल से देख भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं। देख देख पा रहे होंगे बच्चों आप लोग, आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। यहाँ हम लोग, हम लोगों ने मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज़ किया हुआ है, देखिए मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज़ किया हुआ है। ये छोटी सी चीज़ लिखी हुई जो थी एस जे डब्ल्यू हम लोगों को नहीं दिख पा रही थी, लेकिन जब हम लोगों ने मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज़ किया, मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज़ किया, देख पा रहे हैं आप लोग, तो ये चीज़ आपको बड़ी दिख रही होगी। ये क्या करता है मैग्नीफाइंग ग्लास, मैग्नीफाइंग ग्लास इसको बड़ा करके हमको पढ़ने में आ, हमारी हेल्प करता है। हुआ क्या, हुआ क्या, हम लोगों ने यूज़ किया convex lens, और convex lens इस तरीके से यूज़ किया कि अपने ऑब्जेक्ट को इसकी फोकल लेंथ के अंदर रखा। देखिए अपने ऑब्जेक्ट को विच वॉज ए बी, देख पा रहे हैं आप लोग, हमारा जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे ए बी है, ठीक है, और ये हमारा एफ वन है।
ऑप्टिकल सेंटर से एफ वन के बीच की दूरी फोकल लेंथ है, और जब ऑब्जेक्ट हमारा फोकल लेंथ के अंदर होता है तो इमेज सीधा बनता है और इमेज जो है ऑब्जेक्ट से बड़ा बनता है। यही चीज़ हुआ जब मैंने अपने, अ, मैग्नीफाइंग ग्लास को अपने ऑब्जेक्ट, अपने ऑब्जेक्ट के इस तरीके से रखा कि हमारा ऑब्जेक्ट सेट हो गया, हमारा ऑब्जेक्ट सेट हो गया इसके फोकल लेंथ के अंदर, इसके फोकल लेंथ के अंदर, देखिए इसके फोकल लेंथ के अंदर, ठीक है, फोकल लेंथ के अंदर। तो ये छोटी सी चीज़ का इमेज सीधा बना और बड़ा बना, ठीक है। यही यूज़ होता है, यही छोटे-छोटे यूज़ हैं जो हम लोग डेली लाइफ में करते हैं अपने convex lens के साथ। तो ये था image formation of convex lens और उसके कुछ यूजेस। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग कवर करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ convex lens और उसके इमेज फॉर्मेशन यूजेस के बारे में। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा।